नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN के खास पेशकश खास मुलाकात में। हम सब अपनी जिंदगी तो जीते ही हैं, समाज होता है, देश होता है, लेकिन क्या अभी हम समाज के बारे में सोचते हैं? कुछ लोग सोचते भी हैं और सिर्फ सोचते नहीं, कुछ लोग करते भी हैं। आज इस स्टूडियो में जो लोग मौजूद हैं मेरे साथ में, जो हमारे मेहमान हैं, उन्होंने कुछ सोचा और सिर्फ सोचा ही नहीं, उस पर अमल भी किया और उस काम भी चालू किया। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं देवता लाइफ फाउंडेशन के डिग्निटरीज आज हमारे साथ में यहाँ पर हैं। सबसे पहले मैं इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा श्री प्रताप हिरानी जी का, जो कि ट्रस्टी है देवता लाइफ फाउंडेशन के। बहुत बहुत स्वागत है, दूसरे जो मेहमान है हमारे साथ में वो है कस्तूरी बावने जी।
नमस्कार नमस्कार, थैंक यू.
कस्तूरी इस नाम से मैं कुछ आपको बताना भी चाहूंगा। कस्तूरी मृग होता है, लेकिन उस मृग को यह पता नहीं होता कि उसकी नाभि में एक सुगंध की एक कूपी होती है, वो खुद ढूंढता रहता है। लेकिन आज जो कस्तूरी हमारे साथ में है, उन्हें अपने अंदर की प्रतिभा भी पता है और उस प्रतिभा का जो उपयोग है वो समाज के प्रति किस तरह से करना है ये भी उन्हें पता है, और किस तरह से उन्होंने इस उपयोग को किया है, आज ये वार्तालाप में हम उनसे जानेंगे भी। तो आइए हम बातचीत शुरू करते हैं। प्रताप जी, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूंगा कि देवता लाइफ फाउंडेशन ये सपना आपने कैसे देखा और इसकी शुरुआत कैसे की?
देवता लाइफ फाउंडेशन का सपना वास्तव में श्री किशोर बावने उन्होंने देखा।
जी।
उनके मन में ऐसा ख्याल आया कि अपने लिए तो सब करते हैं, लेकिन दूसरों के लिए, समाज के लिए भी कुछ करना चाहिए। ऐसा जब उनके मन में आया तब उन्होंने सोचा कि कुछ कैसे करना चाहिए। तो सोचते सोचते उनके दिमाग में आया कि देवता शब्द जो है, देवता शब्द जो है उसमें सब कुछ आता है और देवता का नाम लेके जो भी काम करेंगे उसमें सबकी भलाई है, सबका फायदा है उसमें।
जी।
ऐसा उन्होंने 2015 में 2015 में सोचा कि करना चाहिए।
जी।
उसके साथ में एक बाहेती चार्टर्ड अकाउंटेंट सुधीर बाहेती जी ने उनका उसमें साथ दिया।
जी।
दोनों ने मिलके ऑब्जेक्टिव्स तैयार किए, ट्रस्ट डीड तैयार किया और उसको कमिश्नर पूना से मंजूरी भी दिलवा दी, चैरिटी कमिश्नर से। और जैसे ही वो ट्रस्ट फॉर्म हो गई, काम एकदम चालू हो गया उसके बारे में। ये 2015 की बात है।
जी। कस्तूरी, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, देवता लाइफ फाउंडेशन ये खास विशेष तौर पर काम करता है जो छोटे बच्चे होते हैं बारह साल तक के, उनके जो कैंसर पेशेंट होते हैं उनके हीलिंग के लिए, उनको एडाप्टेशन के लिए। तो आप एक यंग हैं और इस एज में इस और आपका झुकाव होना और इस झुकाव को एक इंटरेस्ट बना के आपने इसको कैसे शुरुआत की?
Thank you for the question. Sir actually Devta लाइफ फाउंडेशन जो है, जैसा आपने बोला, वो कैंसर पीड़ित बच्चों के लिए काम करता है ज़ीरो टू ट्वेल्व ईयर्स तक के।
जी। जी।
सो मोस्टली हमारे पेशेंट्स जीएमसी में एडमिटेड होते हैं और उनको हम डायरेक्टली फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करते हैं। तो जब ये फाउंडेशन शुरू हुआ था 2015 में रजिस्टर्ड होके 2016 से ये इसकी बहुत सारी एक्टिविटीज शुरू हुई है।
जी।
एंड uh, मैं जब स्टार्टिंग हुआ था तब मैं इन्वॉल्व नहीं थी because I was studying at that time. तो जैसे ही uh, मेरा स्टडीज़ ख़त्म हुआ and even when I was studying तो मुझे वॉलंटियरिंग में पहले से ही बहुत इंटरेस्ट रहा है। मैंने काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस में वॉलंटियरिंग बहुत पहले से किया है for a very long time. तो आने के बाद से जैसा आपने स्टार्टिंग में मेरा इंट्रोडक्शन ही दिया कि uh, जिसको पता नहीं होता है कि उसके अंदर वो है, सेम हैपेंड विथ मी कि जैसी मेरी पढ़ाई हुई तो आई वॉजंट श्योर कि करना क्या है, पर ये ऐसे बोल सकते कि मेरे सामने ये प्रेजेंट एक अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी ऑलरेडी प्रेजेंटेड थी, क्रिएटेड थी, मुझे बस उसको लेकर आगे चलना था और मैं उसमें बस इन्वॉल्व हो गई एंड uh, मेरे इंटरेस्ट उससे अलाइन हुए एंड उसकी वजह से मुझे लगता है कि I am very happy to do what I am doing right now.
<laughs> जी।
और इसको एक अलग दिशा में एक अलग यंग पर्सन, यंग यूथ का एक टच देकर इसको कैसे आगे बढ़ाए, इस पे मेरा फोकस है फिलहाल। एंड uh, मैं एक बार जुड़ गई इससे और अभी आगे देखते हैं कि कैसा काम इसका चलते रहता है।
आपने यंगस्टर्स की बात की और आपके इस एज में काफ़ी आपके दोस्त होंगे, तो क्या वो आपके इस इंटरेस्ट को एनकरेज करते हैं?
थिंक व्हाई नॉट. अभी तो ऐसा हो गया है, इतनी सारी मुझे लगता है कि डिजिटल अपॉर्चुनिटीज़ है और जो यंगस्टर्स अभी काम करते हैं वो एकदम कन्वेंशनल जॉब्स नहीं है कि नाइन टू फाइव ही सिर्फ अभी कर रहे हैं।
जी।
बहुत यंगस्टर्स है, हम जानते हैं, इन्फ्लुएंसर्स है, डिजिटल मार्केटर्स है, इंस्टाग्राम फेसबुक पे इतने सारे क्रिएटर्स है और उनके ऑल सोशल मीडिया और एक क्रिएटर कम्युनिटी हो गई है।
जी। All social media.
तो वो, वो जो जॉब्स करते हैं वो भी फुल टाइम करते हैं विच आर नॉट कन्वेंशनल. तो जब स्टार्ट हुए थे तब लोगों को अजीब लगता था, अभी फुल टाइम हो गया। तो मुझे लगता है व्हाई नॉट, क्योंकि social work is actually a full time job और उसकी नीड है सोसाइटी में। अगर कोई नहीं करेगा तो इट्स लाइक कौन, somebody has to do the initiation. So I think कि सबका बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहता है और सभी अलग-अलग फील्ड से है, कोई लॉयर है, कोई डॉक्टर है मेरे फ्रेंड्स, तो एक फील्ड ये भी है सोशल वर्क जिसमें मेरा काम चलता है, तो सबका साथ रहता ही है हमेशा।
So for Kasturi this is a full time job.
Yes, it is a full time job currently.
Pratap sir, आप कैंसर बच्चों के लिए तो करते ही करते हैं, लेकिन हमने ये भी सुना है कि 15 अगस्त 2021 को आपने एक ब्लड डोनेशन कैंपेन भी चलाया था, जिसकी भी, भी एक समाज को जरूरत तो है ही और हमेशा रहती भी है, और corona काल की अगर हम बात करें तो उस वक्त तो बहुत ज्यादा जरूरत थी। तो ये कैंपेन आपने किस तरह से चलाया?
सर, ये जो कैंपेन है लास्ट ईयर 2021 में हमने यही ध्यान में रखते हुए कि corona के पीरियड में ब्लड की बहुत सख्त ज़रूरत है लोगों को, तो ब्लड कहाँ से आएगा?
जी। जी।
ब्लड डोनेशन से ही आएगा। तो ब्लड डोन हाँ, तो ब्लड डोनेट करने के लिए लोगों को समझाना ज़रूरी है कि ब्लड डोनेट करने से क्या फ़ायदे हैं।
बिल्कुल, दूसरा कोई ऑप्शन भी नहीं है हमारे पास।
आपका भी फ़ायदा है और जिनको ज़रूरत है उनका भी फ़ायदा है। आपका इसलिए फ़ायदा है, जहाँ तक जानकारी मिली है, जो लोग हर तीन महीने में ब्लड डोनेट करते हैं उनको किसी भी तरह की बीमारी नहीं होती है।
जी। जी।
तो देने वाले के भी फ़ायदा है और जिसको देना है उसका भी फ़ायदा है। तो ये सब ध्यान में रखते हुए corona काल में ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड कैसे मिलेगा, उसके लिए हमारे जितने भी धर्मपेठ महिला की ब्रांचेस है, सब ब्रांचेस से हमने उसकी मदद ली।
जी।
और यहाँ पर भी हमने अपने देवता लाइफ फाउंडेशन का जो ऑफिस है वहाँ पर हर रोज़ इस काम की तरफ ध्यान देते थे और प्रचार करने के लिए यहाँ से पहले हमारी चार पांच गाड़ियाँ निकली nagpur से, जिसको गडकरी साहब ने झंडी दिखा के रवाना किया, और यहाँ से पूरा महाराष्ट्र में छत्तीस जिले में इसका हमने अभियान चलाया ताकि लोगों को ब्लड डोनेशन के फायदे मालूम हो और उससे लोगों, दूसरे लोगों को क्या फ़ायदा होता है।
जी। जी।
इस बीच में हमको राज्यपाल साहब की भी अच्छी मदद हो गई, उन्होंने आशीर्वाद दिया। उसके बाद में पूरा राउंड घूमने के बाद में nagpur में जब आए तो यहाँ पर लोगों ने बहुत अच्छा सत्कार किया, क्योंकि इस बीच में सात हज़ार लोगों ने ब्लड डोनेशन का जो हमको वायदा किया, उसके हिसाब से अभी भी वो ब्लड डोनेशन का काम चालू है, बंद नहीं किया हमने।
जी। जी।
यहाँ तक कि धर्मपेठ महिला की जिस दिन वर्धापन दिन रहता है ब्रांच का, उस दिन वहाँ पर ब्लड डोनेशन कार्यक्रम आयोजित करते हैं।
जी। ये और मैं तो कहता हूँ कि ब्लड डोनेशन करना और जो आपका है ये तो एक निरंतर जर्नी होनी चाहिए। और जैसा कि आपने कहा, और हम, मैं भी लोगों से भी रूबरू होकर ये बताना चाहूँगा कि अगर हम हर तीन महीने में ब्लड डोनेशन करते हैं तो हमारा जो एक, अ, फिजिक्स है वो भी बहुत बहुत अच्छा रहता है और इसका कोई नुकसान नहीं होता।
सर
और एक चीज और है कि एक बार जब हम ब्लड डोनेशन करते हैं तो एक जिंदगी को तीन बार जब हम डोनेट करते हैं तो तीन जिंदगियों को हम बचाने में सफल होते हैं।
बरोबर, बचा बचा
तो जब भी आपसे संभव हो ब्लड डोनेशन तो हमें जरूर करना चाहिए।
बरोबर।
कस्तूरी, ये, अ, जो, अ, दौर चला है देवता लाइफ फाउंडेशन का, इसको करते करते आपने कई सारी इसमें कड़ियां जोड़ी, आपने कई एक्टिविटीज की, जैसे आपने फैशन शो करवाया वो भी कैंसर पेशेंट के साथ में। तो ये आइडियाज आपको कैसे और इसके इम्प्लीमेंटेशन के बारे में, ये जर्नी के बारे में थोड़ा सा दर्शकों को बताइए ना प्लीज।
बिल्कुल, तो जैसे हमारा ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट ही उसी बेसिस पे हुआ था कि कैंसर पीड़ित लोगों की मदद करनी है।
जी।
उसमें भी हमने सेग्रीगेट करके ये किया कैंसर पीड़ित बच्चों की मदद करनी है, 12 साल से छोटे बच्चे।
जी।
तो ऐसे करते हुए हमारे कनेक्शंस और बढ़ते गए और कैंसर पेशेंट्स मिलते गए और उनकी समस्या और समझते गए। तो जब ये फैशन शो का आइडिया आया था, बेसिकली यही था कि जो कैंसर सर्वाइवर्स है उनको बस एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना है, उनको एक हैप्पी मोमेंट देना है। बस इसी इंटेंशन से वो फैशन शो क्रिएट किया गया था कि सब कैंसर वाले सर्वाइवर्स एक साथ मिलके इतने सारे दिन अच्छे से प्रैक्टिस करें, हंसते खेलते रहे और थोड़ी खुशियाँ सबके साथ बांटे और खुद भी खुश रहे। क्योंकि आई थिंक ये बीमारी में जैसे सभी को पता ही है कि apart from physical health you also need to take care of your mental health.
जी। Of course.
तो उस उनको एक थोड़ा मोमेंट ऑफ हैप्पीनेस देने के लिए वो फैशन शो वाला मोमेंट हमने प्लान किया था। बट अपार्ट फ्रॉम दैट, जैसे छोटे बच्चों के साथ बर्थडे सेलिब्रेशंस है, क्रिसमस सेलिब्रेशन है, ऑल द सेलिब्रेशन या ऐसी जो भी खुशियों के मोमेंट जो हम नॉर्मल फैमिली सेटिंग में करते हैं, वही चीज़ें हम उनके साथ मिलकर करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
सो इट्स नथिंग एकदम आउट ऑफ द ब्लू, ऐसा जो हम घर पे करते हैं वैसे ही हम लोग कोशिश करते हैं कि उनके साथ भी वैसा एक हैप्पी और हेल्दी एनवायरनमेंट बना रहे।
जी बिल्कुल, इससे मुझे लगता है कि उनकी मानसिकता भी यही होती होगी कि हम भी तो एक समाज का प्रवाह ही हैं और हम भी इसी में शामिल हैं और हम भी उन बाकी लोगों से हम लोग अलग नहीं हैं, और उन्हें ये फीलिंग करवाना ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो कि आप लोग बहुत बेहतर तरीके से कर रहे हैं।
तो yeah, एग्जैक्टली।
फिर आपने वुमेन एम्पावरमेंट के लिए भी कुछ कोशिशें की हैं, ये कैसे किया है?
तो जैसे कि जब एकदम इनिशियल स्टेजेस में आ, हमने जो कैंसर सर्वाइवर्स थे तो उनको बहुत कुछ करने की भी इच्छा थी एंड जो हमारे बच्चे हैं अडॉप्टेड, उनके parents, some of their parents are migrant workers, daily wage earners, तो वो लोग ऐसे काम करते हैं।
जी।
तो उनको अगर किसी चीज़ की ज़रूरत रही और स्टार्टिंग में हम लोग उनके लिए योगा क्लासेस लेते थे फैमिली के लिए, उनको स्किल डेवलपमेंट देते थे and we used to teach them छोटी छोटी चीज़ें हैंडमेड, एंड फिर हम जाके वो आगे एडवर्टाइज या मार्केट करते थे।
जी।
तो इट वाज जस्ट कि बच्चों का तो ख्याल रखा जा रहा है, उनके पेरेंट्स के लिए कुछ करना है, बस इसी से वो आइडिया आया हमारा और उस पर काम चल रहा है। तो उनको जो जिस चीज़ में इंटरेस्ट है हम ट्राई करते हैं कि बस उस इंटरेस्ट को बनाए रखें और उसको थोड़ा आगे लेवल तक पहुंचाएं।
एक सवाल मैं आप दोनों से कॉमन पूछना चाहूंगा जिसका बारी-बारी आपको जवाब देना है। देवता लाइफ फाउंडेशन का एक मोटो है, एक रुपया दान कैंसर मुक्त अभियान। ये भी एक ऐसा यूनिक आइडिया है जिससे एक, जैसे आप लोग बच्चों को जो एड पहुंचाना चाहते हैं उसके लिए बहुत जरूरी है कि एक पैसे का भी उसमें आपका जो है वो सोर्स हो, और इसके लिए आपने ये एक रुपया दान और कैंसर मुक्त अभियान जो किया है, तो ये आइडिया आया कहाँ से, उसको प्रतिसाद कैसे मिल रहा है?
सर ये फिर से मैं कहना चाहूँगा कि ये आइडिया हमारे श्री किशोर बावने जी जो है उनके दिमाग में आई।
जी।
उन्होंने सोचा कि ये जो अभियान है ये एक दो चार हज़ार दो हज़ार लोगों का काम नहीं है इसमें। जब तक इसमें जैसे nagpur में 35 लाख की जनसंख्या है, तो जब उसमें से कम से कम 10% लोग भी इसमें ज्वाइन हो गए तो भी ये अभियान जो है सक्सेसफुल हो सकता है।
जी।
उसके लिए वर्कर से लेकर इवन स्कूल के जो विद्यार्थी, छोटे-छोटे विद्यार्थी है, उनको भी उसमें यदि शामिल कर लिया गया तो ये अभियान बहुत सफल हो सकता है। और ये पिछले 15 तारीख से जो हम देख रहे हैं कि हमारे जो मदद कर रहे हैं जो लोग, वो स्कूलों में जा रहे हैं, पुलिस स्टेशन में जा रहे हैं, सभी जगह जा रहे हैं।
जी।
वहाँ पर आप देखेंगे, मैं आपको फोटो बताऊंगा कि स्कूल में बच्चे एक एक रुपया उसमें डाल रहे हैं।
जी, जी। जी।
एक दिन उनको यदि बता दिया कि कल आपको एक रुपया लाना है तो दूसरे दिन वो उत्सुक रहते थे कि कब ये लोग आएंगे और पेटी में कब एक रुपया डालेंगे। तो ये जो है एक एक रुपया करके, जो कड़ी जो बोलते हैं कि जोत से जोत जगाते चलो, तो उस तरह से ये उसमें कड़ी एक से एक जुड़ते जा रही है। एक रुपया बोलने के लिए एक रुपया है, लेकिन ये भी कहना है लोगों का कि एक रुपए की चिल्लर तो हमारे यहाँ रहती नहीं है, लेकिन हम उनको, हाँ, तो बूंद बूंद से सागर बनता है, तो उस हिसाब से हम उनको बोलते हैं।
हम कहते हैं बूंद बूंद से सागर बनता है।
फिर वो अपने ताकत के हिसाब से, अपने इच्छा के हिसाब से जितना डालना चाहे, उस पर कोई मैक्सिमम पर कोई बंधन नहीं है, लेकिन उसमें मिनिमम का बंधन एक रुपए का डाला गया।
जी। बिल्कुल, ये भाव होना चाहिए।
हाँ, हाँ,
प-, पैसे की जो वैल्यू है, मुझे तो लगता है कि पैसे से ज्यादा आप जो दे रहे हैं उसके पीछे आपकी एक भावना होनी चाहिए और मैं समझता हूँ उसी भावना का ही आविष्कार है देवता लाइफ फाउंडेशन।
हम्म, सही बात, बरोबर, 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 बिल्कुल सही।
आपका टेक कस्तूरी ये, ये इस एक रुपया दान और, अ, कैंसर मुक्त अभियान पर।
यस, ये बेसिकली हमारा एक कैंपेन है। अभी जैसे मैंने बताया, हम लोग कैंसर पीड़ित बच्चों के लिए ही काम करते हैं और अनफॉर्चुनेटली दिन ब दिन पीडियाट्रिक कैंसर, मतलब छोटे बच्चों का कैंसर बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा है और हमारे पास बहुत रिक्वेस्ट, अ, आती रहती है कि मैम हमको भी सपोर्ट चाहिए।
जी। जी।
जो बच्चे हमारे पास ऑलरेडी है, फिर उनके जान पहचान की और हॉस्पिटल में किसी से पहचान हो जाती है, वो शेयर करते हैं अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ, तो उनको भी लगता है कि हमें भी सपोर्ट मिलना चाहिए और उनको सही में ज़रूरत है।
जी।
तो इसी सपोर्ट को, हमारा जो कैंसर केयर प्रोग्राम है उसको एक्सटेंड करने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए और बच्चे अडॉप्ट करने के लिए हमने ये कैंपेन शुरू किया है, एक रुपये दान कैंसर मुक्त अभियान। ये 1 मंथ लॉन्ग कैंपेन है, 15 जुलाई टू 15 अगस्त। और इसका मेन इंटेंशन यही है कि और बच्चे तो अडॉप्ट हो ही, लेकिन हमारा जो काम है, हमारा जो, अ, मैसेज है एक, वो लोगों तक पहुंचे, कम्युनिटी हम एक लाइक माइंडेड पीपल की बिल्ड करें।
जी।
कई बार होता है कि हमारा इतना अच्छा काम एक्चुअल में चल रहा है पर वो लोगों तक कैसे पहुंचा है।
जी।
ऑब्वियसली सोशल मीडिया का यूज़ तो होता ही है, पर अभी हमने इसमें एक पर्सनल टच देने का हमने सोचा, इसीलिए हम लोग ऑन ग्राउंड कैंपेनिंग, अ, इसके लिए कर रहे हैं।
नाइस।
हमारे सारे वॉलंटियर्स, हंड्रेड्स ऑफ वॉलंटियर्स रोज, अ, अलग-अलग जगह जा रहे हैं, all over nagpur and not even nagpur, like, uh, Gondia, Pune, जहाँ पे भी हमारे वॉलंटियर्स हैं जो अपनी मर्जी से करना चाहते हैं काम, वो भी इसमें शामिल हुए हैं हमारे साथ। तो एक ऐसी कम्युनिटी बिल्ड हो जहाँ पे हमारा काम जो है मैसेज जाए और जिसको भी मदद करनी है उनको भी एक प्लेटफॉर्म मिले कि ओके हमको मदद करनी है पर कैसे करें। तो हम लोग जब पर्सन में जाते हैं तो उनसे बात बातचीत होती है तो उससे एक अच्छा कनेक्शन बन जाता है। तो मुझे लगता है वही इंटेंशन से ये कैंपेन शुरू है जो अभी बहुत अच्छे से चल रहा है हॉस्पिटल्स में, schools, colleges, cafes, tea stalls, हर छोटी छोटी जगह से लेके बड़ी जगह तक हम लोग ये अवेयरनेस क्रिएट करने की हमारी कोशिश है।
इसी कोशिश में आज हम यहाँ पर बैठे हुए हैं कस्तूरी जी और प्रताप साहब, और हमारे INBCN के माध्यम से भी आप लोगों को आह्वान कर सकते हैं, आप अपनी बातें कर सकते हैं, आप लोगों को बता सकते हैं क्या कहना चाहेंगे, क्या लोगों को आप आह्वान करना चाहेंगे, क्या लोगों को आप संदेश देना चाहेंगे इस के माध्यम से।
हमारा एक ही संदेश है, एक ही आह्वान है इसमें कि जितनी मदद हो सके अब इस कार्यक्रम को हमने जो हाथ में लिया है, भले ही इसका नाम एक रुपया दान है और उसमें भला कितने लोगों का होने वाला है, जितने ज़्यादा जो लोग, आजकल क्या हो रहा है कि कैंसर की संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो यदि इन लोगों को कम से कम उतना तो भी सपोर्ट दे सकते हैं कि उनके मन में जाग जगने की और आगे बढ़ने की इच्छा जागृत हो, उतना भी यदि देवता लाइफ फाउंडेशन ने किया तो मेरे ख्याल से एक समाज की बहुत बड़ी सेवा होगी। और ये समाज की सेवा करने के लिए पैसे तो ज़रूरत रहती है, बिना पैसे के तो कोई काम हो नहीं सकता। प्रमोटर जो रहता है कितना अपने इसमें से निकालेगा, तो जन जन यदि लोग इसमें शामिल होते हैं तो अभियान निश्चित रूप से सफल होगा और ज़्यादा जो ज़्यादा लोगों को देवता लाइफ फाउंडेशन की तरफ से मदद की जा सकती है।
कस्तूरी, मैं आपसे पूछना चाहूंगा और आपको भी मैं आह्वान करना चाहूंगा कि आप हमारे जो यूथ है जो आप, आपको देख रहे हैं, उन यूथ को आप चलते चलते क्या संदेश देना चाहेंगे, क्या आप उनसे कहना चाहेंगे?
मुझे लगता है ये बहुत अच्छी एक अ, हमारे सभी के सामने एक अपॉर्चुनिटी है कि कम्युनिटी और सोसाइटी के लिए कुछ करने की। तो मुझे लगता है ये चांस आप जाने मत दीजिए। हमारा बहुत अच्छा ये कैंपेन चल रहा है। बस आपके एक रुपये डोनेशन से भी आप इस कैंपेन में इन्वॉल्व हो सकते हैं और हमारी एक बहुत बड़ी मदद कर सकते हैं। हमारा इंटेंशन वही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें इन्वॉल्व हो, इसलिए हमने ये बहुत ही सिंपल और बहुत इम्पैक्टफुल कैंपेन किया है। तो आप भी आज अपना एक सिर्फ वन रुपी डोनेट कीजिए और हमारे कैंसर केयर प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में और एक्सटेंड करने में हमारी मदद कीजिए।
मैं भी दर्शकों से कहना चाहूंगा कि मराठी में हम कहते हैं कि देव कुठे असतो, देव आपल्या प्रत्येकाच्या मनात असतो। देवता लाइफ फाउंडेशन ने तो इस अंदर के देवता को समाज में बिखेरने का काम कर दिया है, तो क्या हम अपने अंदर के देवता को इस मुहिम में शामिल नहीं कर सकते? जरूर कर सकते हैं। INBCN के माध्यम से हम सभी दर्शकों को आह्वान भी करते हैं, विनती भी करते हैं कि इस योजना में, इस जो है मुहिम है, इसमें हम शामिल हो जाएं और हम आपके और आपके इस पूरे कार्य को शुभकामनाएं देते हैं। और स्टूडियो में आने के लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
हम BCN को भी धन्यवाद देना चाहते हैं, उन्होंने हमको संधि दी आप सब लोगों को बताने के लिए, आप, आप तक पहुंचने के लिए, उसके लिए मैं BCN को धन्यवाद देता हूँ।
Thank you sir.